अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम के खिलाफ अत्याचार निवारण अधिनियम के तहत जिला स्तर पर किए गए अपराधों की समीक्षा करके पीड़ितों को तत्काल लाभ और न्याय के लिए जिला स्तर के साथ साथ प्रत्येक जिले में उपमंडल स्तर पर सतर्कता और नियंत्रण समिति की स्थापना करे, ये आदेश विभागीय आयुक्त संजीव कुमार ने दिया।
संभागीय सतर्कता और नियंत्रण समिति ने कहा कि आज यहाँ संजीव कुमार द्वारा प्रस्तुत nagpur डिवीजन की सतर्कता और नियंत्रण समिति की बैठक संभागीय आयुक्त कार्यालय के हॉल में आयोजित की गई थी। यह संजीव कुमार की अध्यक्षता में आयोजित किया गया था। वह उस समय बात कर रहे थे। nagpur के जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे, संदीप कदम, दीपक कुमार मीणा, अंजय गुलानी, दीपक सिंगला, प्रेरणा देशभर, nagpur के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुमेस्कर, वर्धा के डॉक्टर सचिन उमेश, चंद्रपुर के राहुल करदिल, भंडारा के विनय मून और उपायुक्त श्रीकांत फड़के, धनंजय सूते, आशा पठान, प्रभागीय सतर्कता और नियंत्रण समिति के सदस्य सचिव और समाज कल्याण के क्षेत्रीय उपायुक्त डॉक्टर सिद्धांत गायकवाड़ इस अवसर पर उपस्थित थे। समिति की समीक्षा करते हुए डॉक्टर संजीव कुमार ने कहा कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के खिलाफ अत्याचार की रोकथाम के तहत सतर्कता और नियंत्रण की तर्ज पर प्रत्येक जिले में उपमंडल स्तर पर जिला स्तर के साथ साथ एक सतर्कता समिति का गठन किया जाना चाहिए। संभाग स्तर पर गठित समिति यह रिपोर्ट मासिक बैठकों में आयोजित करके विभागीय समिति को प्रस्तुत की जानी चाहिए। साथ ही अत्याचार के शिकार लोगों को सरकारी नौकरियों में अंक सूची के अनुसार समायोजित किया जाना चाहिए ताकि उन्हें तत्काल सरकारी सहायता मिल सके। उन्होंने हत्या, मृत्यु और स्थायी विकलांगता के मामले में उन्हें नौकरी और पेंशन, पुनर्वास आदि प्रदान करने के सरकारी निर्णय के अनुसार तत्काल कार्रवाई करने का निर्देश दिया। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम के तहत किए गए अपराध, पुलिस जांच के तहत अपराध, न्याय प्रवेश और न्यायालय में लंबित अपराध, वित्त पोषण के लिए योग्य और लंबित मामलों की समीक्षा की गई। बैठक की शुरुआत में गायकवाड़ ने nagpur डिवीजन में होने वाले अपराधों और वित्तीय सहायता के लिए लंबित होने की जानकारी दी। nagpur डिवीजन में हत्या, बलात्कार और अन्य अपराधों के कुल 418 मामले पुनर्वास के लिए लंबित है। इनमें से 365 लोग लाभान्वित हुए हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BCN news, nagpur.